नमस्कार दोस्तों, आज की इस Video में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप कैसे आपके फ़ोन के जो गाने होते हैं ना, उसको आप आपके laptop में डाल सकते हो। तो अगर आपको भी जानना है कि आप कैसे आपके phone ke gane को laptop में डालोगे, तो चलिए आज के इस कमाल के Video को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस देखो, अगर आपको भी आपके फ़ोन के गाने हैं उसको laptop में डालना है तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, वैसे तो दो तरीके, एक तो आप जो है ऐसे पेन ड्राइव में डालने के बाद वहाँ पे अपने laptop में डाल सकते हो, या फिर आप डायरेक्टली फ़ोन से ही आपके laptop में डाल सकते हो। तो आज मैं जो फ़ोन से laptop में डालने का तरीका है ना वो बताऊँगा। तो अगर आपको फ़ोन से डालना है तो उसके लिए आपको क्या करना होगा कि आपके फ़ोन की जो चार्जिंग केबल होती है ना, जिससे आप आपके फ़ोन को चार्ज करते हो, यूएसबी केबल कुछ इस तरीके की होगी एक साइड से और दूसरे साइड से कुछ इस तरीके की होगी as per your charger. Okay, तो ये वाली जो केबल होती है इस केबल को आपको ले लेना है। अब आपको क्या करना है कि आपके लैप, laptop में आप जो है जहाँ पर ये डालते हो ना पेन ड्राइव, आपको वहाँ पर ये वाला जो पार्ट है उसे डालना है। तो कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पर जो है डाल देना है, ये आप देख सकते हो। तो आप जैसे ही इसे डालोगे ना तो अब आपको क्या करना है कि ये जो दूसरे वाला साइड है उसको अपने फ़ोन में लगा देना है, जैसे कि आप चार्जिंग करते हो करते हो। तो यहाँ पर अपने फ़ोन में मैं इसको लगा देता हूँ। सो गाइस, तो आप देख सकते हो कि मैंने अपने फ़ोन में लगा दिया है। अब आपको क्या करना है कि आपके फ़ोन में यहाँ पर जो है तीन ऑप्शंस आपको यहाँ पर दिखाई देंगे। तो आपको यहाँ पर ये वाला जो ऑप्शन है ना, transfer, file transfer Android auto, आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो आपकी जो फाइल ट्रांसफ़र होगी ना वो स्टार्ट हो जाएगी आपके पीसी में, और यहाँ पर आपको पीसी में कुछ इस तरीके का इंटरफेस अभी यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा। तो अब हम चले जाते हैं सिंपली पीसी में, और मैं आपको बता दूँ कि अभी आपको पीसी में क्या करना है जिससे कि आपके जो फ़ो-, फ़ोन के गाने हैं वो पीसी में आ जाएंगे। तो चलो सो गाइस, तो अभी हम पीसी में आ चुके हैं और पीसी में आपको यहाँ पर क्या करना है वो मैं आपको बता दूँ। तो देखो, अब आपको यहाँ पर क्या करना है, पीसी में सबसे पहले तो आपकी जो फाइल्स होती है ना उसे आपको ओपन कर देना है, दिस पीसी में चले जाना है। अब जैसे आप दिस पीसी में आओगे तो आपको कुछ इतने सारे ऑप्शन यहाँ पर जो है दिखाई देंगे। तो अब आपको क्या करना है, यहाँ पर आप लेफ्ट साइड में आ जाना, लेफ्ट साइड में ऐसे स्क्रॉल करना और यहाँ पर आपका आपके पास जो भी फ़ोन होगा ना वो फ़ोन का नेम आपको यहाँ पर दिखाई देगा। जैसे कि मेरे पास है रेडमी 9 प्राइम, तो ये आप देख सकते हो रेडमी 9 प्राइम ऐसा हमें दिखाई दे रहा है। अब आपको यहाँ पर क्या करना है कि आपके फ़ोन की जो फाइल होगी उसे ओपन कर देना है। अब आपको यहाँ पर दिखाई देगा इंटरनल शेयर्ड स्टोरेज, तो आपको इस पर क्लिक करना है। अब जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो आप देख सकते हो यहाँ पर जितनी भी फाइल्स है ना सभी की सभी फाइल्स हमें दिखाई दे रही है। अब आपको यहाँ पर क्या करना है कि आपके फ़ोन में आपने जो गाने हैं उन्हें कहाँ पर डाला है वो उसे ओपन करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने music में शायद डाले होंगे, तो music को हम ओपन कर देते हैं और यहाँ पर music नहीं मिल रहा। ओके, तो आपको यहाँ पर जो है ना, जो पहले आपको फ़ोन में देख लेना है कि आपकी जो म्यूज़िक्स है वो किस वाले फाइल में है, तो फिर आपको यहाँ पर जो है ढूंढना नहीं पड़ेगा। मैं एक बार फटाफट से ढूंढ लेता हूँ। सो गाइस, तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि मैंने उस फोल्डर को ओपन कर दिया है जहाँ पर हमारे song है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि ये वाला एक song है और, और भी बहुत सारे song है। तो फिलहाल के लिए मैं इसे ही अपने laptop में ला करके दिखाता हूँ। तो laptop या फिर computer में अगर आपको song को लाना है तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, यहाँ पर आप देख सकते हो इस song को हमें लाना है। तो इसके लिए आपको सबसे पहले तो यहाँ पर कंट्रोल सी पे क्लिक कर देना है, तो ये जो है ना कॉपी हो जाएगा।
या, या फिर आप ऐसे क्लिक करके रख सकते हो और उसके बाद में आप कंट्रोल सी पे क्लिक कर सकते हो, या फिर आप जैसे इस पे क्लिक करोगे तो अब आप यहाँ पर जो है कॉपी वाले ऑप्शन पे या फिर यहाँ से कॉपी वाले ऑप्शन पे क्लिक कर सकते हो। तो अभी ये जो फाइल है ना वो कॉपी हो चुकी है। अब आपको यहाँ पर क्या करना है कि आपके laptop में आपको इस song को जहाँ पर भी डालना होगा उसे डालना है। तो अब यहाँ पर हमारे जो laptop है ना उसमें ये सारी फाइल्स है। अब हमारे laptop में यहाँ पर हम जो है music को ओपन कर देते हैं और अगर हमें यहाँ पर उस वाले song को लाना है तो उसके लिए आप जो है ऊपर की तरफ ये जो पेस्ट वाला ऑप्शन है ना इस पर क्लिक कर सकते हो तो भी पेस्ट होगा, या फिर आप जो है यहाँ पर कंट्रोल we को साथ में दबाओगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि मेरा जो song था वो यहाँ पर पेस्ट हो चुका है। और अगर यहाँ पर मैं जो है डबल क्लिक करूँगा तो ये जो song है वो प्ले भी हो रहा है, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो। तो अगर आपको ये Video इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो Video को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Video देखने के लिए आपका धन्यवाद। Thank you so much.